हे दोस्तों, हैबिट्स आपके आज के हैबिट्स बताएगा कि आप कल क्या बनोगे, यानी कि आपके आज के आदतें आपको आगे जाके जीवन में सक्सेस दिलाती है। Bad habits make bad people and good habit make great people. Habits can change your life. आज के इस वीडियो में हम कुछ दस हैबिट्स के बारे में डिस्कस करेंगे जो आपकी लाइफ को चेंज करेगा आगे जाके। तो let's start the video. पहला हैबिट है मेक योर बेड। हर रोज सुबह उठ के सबसे पहले आप अगर अपना बिस्तर बनाते हो तो आपके ब्रेन में एक टास्क पूरा करने का सिग्नल जाता है, जिसके वजह से आप सारा दिन किसी भी टास्क को कंप्लीट करने के लिए तैयार रहते हो। अपने दिन को सफल बनाने के लिए ये एक इम्पोर्टेंट और इजी हैबिट है जो आपको आपके डेली लाइफ में ऐड करना चाहिए। दूसरे नंबर पे है make to do list. To do list बनाने से पहले आप अपने आप को पांच या दस साल में किस मुकाम पे देखना चाहते हो खुद से सवाल करो। जैसे आपका गोल होगा वैसे ही आपको आपका टू do list बना लेना चाहिए। टू do list बनाने का ये मतलब नहीं कि आप सारा दिन बिजी रहो। टू do list बनाने से पता चलता है कि आपको कहाँ समय बिताना चाहिए और कहाँ नहीं बिताना चाहिए। ये हैबिट आपके दिन को प्रोडक्टिव बनाएगा। ये आप सुबह उठ के या रात को सोने से पहले बना सकते हो। तीसरा हैबिट है ईट मोर लेफी ग्रीन्स। एक दिन सुबह उठ के आप अगर अपने आप को बीमार देखते हो तो तब आपका एक ही थॉट होगा कि अपने बीमार शरीर को ठीक करना। अगर आप हेल्दी नहीं रहोगे तो अपने गोल को कैसे हासिल करोगे। आप जितना हो सके हरी सब्जी खाओ। कम से कम दिन में दो टाइम आपको हरी सब्जी खाना चाहिए। आप अगर बाहर खाने जाते हो तो तब भी आप अपना लिस्ट में हरी सब्जी रखो। ये एक ऐसा छोटा हैबिट है जो आपको एक सफल और एनर्जेटिक इंसान बनाने में हेल्प करेगा। चौथा हैबिट है गिव योर सेल्फ डेडलाइन। अपने आप को एक समय सीमा दो कि इस साल में मैं ये ये गोल कंप्लीट करूंगा या फिर अगले दो साल में मुझे ये सब गोल कंप्लीट करना है। अपने गोल को एक निर्धारित समय में कंप्लीट करने का एक्शन लो। पांच नंबर पे है stop scrolling on social media. Social media लोग दो तरीके से यूज करता है, या कोई कुछ सीखता है या फिर अपना टाइम स्पेंड करता है Facebook और इंस्टाग्राम के रील्स देख देख के। ज्यादातर लोग अपना समय बर्बाद करने के लिए ही सोशल मीडिया यूज करता है, जो एक बहुत ही बुरा हैबिट है। आज के टाइम पे सोशल मीडिया को अवॉइड करना बहुत ही मुश्किल है, तो आपको सिर्फ उन्हीं चीज को अवॉइड करना है जो आपके गोल को हासिल करने में डिस्टर्ब करता है। चाहे वो Facebook हो सकता है या इंस्टाग्राम हो सकता है या यूट्यूब के शॉर्ट्स हो सकता है, जो भी हो आपको उन चीज को अवॉइड करना है। छह नंबर पे है रीड मोर। जब किताब पढ़ने की बात आई तब आप बहाने मारने लगते हो, आज मैं टायर्ड हूँ, मेरे पास अच्छा किताब नहीं है, और भी बहुत से बहाने। पता है आज के टाइम पे आप जितने भी लीडर को देखते हो वो सब एक अच्छा रीडर है। इसीलिए बुक पढ़ना एक हैबिट बना लो जो आपको एक अच्छा लीडर बनाएगा। ज्यादा नहीं, बस दिन में एक पेज पढ़ना शुरू कर दो, धीरे धीरे आपका रीडिंग स्पीड बढ़ जाएगा। सात नंबर पे है थिंक एंड do. बहुत से लोग क्या करता है, सिर्फ सोचते रहते हैं कि मैं ये करूंगा वो करूंगा, मेरे पास ये होगा वो होगा, लेकिन करता कुछ नहीं। आपको ऐसा नहीं बनना है। आप जो भी सोचते हो वो प्लान वे में एग्जीक्यूट करो। सिर्फ सोचते रहने से कुछ नहीं होगा, आपको कुछ करके भी दिखाना पड़ेगा। लास्ट हैबिट है say no instead of yes. बहुत से लोगों को नो बोलना नहीं आता। पढ़ाई करने वक्त अगर कोई दोस्त बुलाता है तो वो चले जाते हैं, ऐसे ही आपका समय खराब होता है। तो आपको नो बोलना आना चाहिए। नो बोलने से अगर आपका फ्यूचर बेहतर होता है तो इसमें गलती कहाँ है? जब भी कोई ऐसा लगे कि आप खुद का समय बर्बाद करके दूसरों को टाइम दे रहे हो, तब आपको नो बोलना आना चाहिए।